कॉंग्रेस भारत के समाज को कमजोर करके भारत में अराजकता फैला कर देश को कमजोर करना चाहती है इसलिए वो अलग-अलग वर्गों को भड़का ही रहे हैं लगातार आग लगाने की कोशिज कर रहे हैं देश ने देखा कि कैसे किसानों को भड़काने का प्रयास हुए लेकिन हरियाना के किसानों ने उन्हें करारा जवाब दिया कि वो देश के साथ है वो भाजपा के साथ है हमारे दलीत ओविसी साथियों को भड़काने की कितनी ही कोशिज हुई क्या-क्या प्रपश्च नहीं किये गए लेकिन इस समाज में भी इस सडियंत्र को पहचाना और कहा कि वो देश के साथ है भाजपा के साथ है इन लोगों ने हमारी सेना को लेकर भी अपपचार किये हमारे नवजवानों को बढ़काया इस साजिस को भी हर्याना के नवजवानों ने नाकाम कर दिया आज हर्याना ने कॉंग्रेस को दो टूग संदेश दे दिया है ये देश विरोधी पॉलिटिस नहीं चलेगी हर्याना की हर बिरादरी हर परिवार ने एक जुढ होकर वोट दिया देश भक्ति से ओत प्रोत होकर वोट दिया देश भक्तों को बाटने की साजिस को हर्याना ने फेल कर दिया साथियों बीते कुछ समय से भारत के विरोध बाती बाती के शड़ियंत्र चल रहे हैं भारत के लोगतंत्र को भारत के अर्थतंत्र को भारत के सामाजी ताने बाने को कमजोर करने के लिए बाती बाती की साजी से हो रही है अंतरास्तिय साजी से हो रही है आज मैं बहुत जिम्मेदरी के साथ मेरे प्यारे देश्वास्यों से कह रहा हूँ कि कॉंग्रेट जैसी राष्टिय पार्टी अंके चट्टे बट्टे इस खेले में खेमे में शामील है इस खेले में शामील है देश भक्त हर्याना ने आज ऐसी हर साजिस को भी मुहतोर जवाब दिया भारत और हर भारतिय को संकल्प लेना है कि हम ऐसी किसी साजिस को सफल नहीं होने देंगे भारत विकास के राष्टे से नहीं बठकेगा तो झाल झाल